नमस्ते, हरिओम। एक कंफ्यूजन लोगों के मन में अक्सर रहती है कि आखिर दिन का आरंभ क्या खा करके करें। हालाँकि हमने पहले कई बार साझा किया है कि अगर आप दिन का आरंभ फ्रूट खा करके कर सकें तो बहुत बहुत अच्छा है, लेकिन फिर भी कुछ लोग जो नाश्ते में ही फ्रूट खाते हैं और नाश्ता क्योंकि सुबह उठ जाते हैं, उसके बाद अभ्यास करते हैं या कुछ भी workout करते हैं और नाश्ता थोड़ा लेट लेते हैं, उनको ये समस्या अक्सर रहती है कि हम अपने दिन की शुरुआत कैसे करें। अगर आप नाश्ते में फ्रूट्स भी खाते हैं तो भी अगर आप दिन की शुरुआत इन दो soaked चीज़ों से करें जो हम आज के एपिसोड में बता रहे हैं, तो आप जीवन में हमेशा स्वस्थ रहेंगे। क्या है ये दो चीज़ें? पहली है आलमंड यानी बादाम और दूसरी है किशमिश। अब आप कहेंगे आचार्य जी बादाम भिगो करके खाने के बारे में तो सुना था, पर किशमिश भिगो करके खाने के बारे में हमने पहले नहीं सुना। नहीं सुना तो अब सुन लीजिए, समझ भी लीजिए और अपना भी लीजिए। क्या करना है आपको? रात्रि में चार से पांच बादाम हमें पानी में भिगो देने चाहिए और सुबह उठ करके इन बादाम का सेवन करना चाहिए। अक्सर लोग बादाम का छिलका उतार करके उसका सेवन करते हैं, पर अगर आप छिलके समेत बादाम का सेवन करें तो उसके बहुत अधिक गुण होते हैं। तो सुबह उठ करके आप खाइए soaked बादाम। और किशमिश कैसे भिगोनी है? आप आठ से दस किशमिश लीजिए और एक ग्लास पीने के पानी में इनको सोक कर दीजिए। पूरी रात इनको soaked रहने दीजिए। सुबह आपको ये जो पानी है इसका सेवन कर लेना है और ये जो किशमिश है इसको खा लेना है। बादाम के पानी का सेवन हमें नहीं करना है, किशमिश के पानी का सेवन करना है। इसके बहुत सारे गुण हैं। अगर आपको वजन घटाना है तो उसके लिए बहुत लाभकारी है, आपके डाइजेशन को बेहतर करता है, आपके ब्रेन के फंक्शंस को इम्प्रूव करता है, आपके दिल यानी आपके हार्ट की हेल्थ के लिए बहुत लाभकारी है, एनर्जी को बूस्ट करता है। डायबिटीज़ के पेशेंट्स के लिए भी soaked almonds का सेवन, अभी हम आलमंड्स के बारे में बता रहे हैं, किशमिश के बारे में नहीं, उसके बारे में भी बताएंगे। डायबिटीज़ के पेशेंट्स के लिए भी soaked almonds बहुत बहुत लाभकारी है। अगर आपकी आईसाइट वीक है, आपको आंखों से जुड़ी हुई समस्या है तो भी ये आपके लिए बहुत बहुत महत्वपूर्ण है। अगर आपका बीपी हाई या लो रहता है तो बीपी को नॉर्मल रखने के लिए भी soaked almonds बहुत लाभकारी हैं, कोलेस्ट्रॉल लेवल को रिड्यूस करता है। कॉन्स्टिपेशन यानी कब्ज की समस्या में ये बहुत अधिक लाभकारी होता है। और आपकी जितनी भी स्किन प्रॉब्लम्स है, कितने सारे लोग तो बादाम को घिस करके सुबह स्किन पे लगाते हैं, तो हम उनको कहते हैं अरे इसको स्किन पे लगाने की जगह खा लो तो भीतर से भी सुंदर हो जाओगे और स्वस्थ हो जाओगे। तो आपकी स्किन की प्रॉब्लम्स के लिए भी ये बहुत लाभकारी होता है। और जिन्हें हेयर फॉल की प्रॉब्लम रहती है उनके लिए भी इसके अथाह गुण हैं। यहाँ तक कि कैंसर से प्रिवेंशन के रूप में ये बहुत महत्वपूर्ण होता है। तो आप soaked almonds का सेवन नियमित रूप से करें। अब बात करते हैं soaked किशमिश की।
अगर आप soaked किशमिश का सेवन करते हैं तो एनीमिया की प्रॉब्लम या हीमोग्लोबिन कम हो जाने की जो प्रॉब्लम है, उसमें ये बहुत लाभकारी होता है। इसके साथ साथ वेट लॉस आपके डाइजेशन को बेहतर करता है, आपकी त्वचा ग्लो करने लगती है, आपकी आईसाइट, एनीमिया तो ऑफ कोर्स हमने बताया ही, आपके बोन, हड्डियों की हेल्थ को इम्प्रूव करता है, आपकी जो ओरल हेल्थ है उसके लिए बहुत महत्वपूर्ण है और आपके हृदय को स्वस्थ रखता है, हार्ट हेल्थ के लिए बहुत अच्छा और सबसे महत्वपूर्ण आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। और इस वक्त तो सारा खेल ही इम्यूनिटी का है। तो आपने देखा कि कैसे कोविड के समय पर हम सब रोग प्रतिरोधक शक्ति की ही बात कर रहे थे। तो अगर आप दिन का आरंभ soaked almonds और soaked raisins से करते हैं तो देखिए कितने सारे लाभ हैं। आप कल से ही ऐसा करना शुरू कीजिए और आसान सी चीज़ है, आपको कोई एक्स्ट्रा तैयारी उसके लिए नहीं करनी। अगर आपके मन में कोई और प्रश्न है तो वो भी हमें भेजिए, हम निश्चित रूप से आपकी समस्या का समाधान लेकर के ज़रूर आएंगे। हरिओम।